Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू के कुरकुरे chips, जिसे आप बनाकर एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब आपका मन चाहे या फिर कोई गेस्ट आ जाए तो फटाफट से इसे फ्राई करके आप खा सकते हैं। तो चलिए आलू के chips बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू के chips बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ चार किलो आलू मीडियम साइज़ का, जैसा कि आप देख रहे हैं। और हमें इस्तेमाल करना है chips काटने वाला सांचा। तो मैं यहाँ पे आपको दो सांचा दिखा रही हूँ, एक है डिज़ाइन वाला और एक है प्लेन वाला। तो मैं आज काटूँगी प्लेन वाले से ही, आप चाहो तो डिज़ाइन वाला काट सकते हो। और मैं बिना छिले हुए आलू का chips बना रही हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो हमें, हमने जो पहले हिस्सा जो काटा है उसे हमें फेंक देना है और फिर बाद वाला हिस्सा हमें रखना है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो अभी मैं राउंड शेप में काट रही हूँ और इसे हमें काट काट कर पानी में डालते जाना है, क्योंकि अगर आप नहीं पानी में डालोगे तो लाल पड़ जाता है आलू, इस वजह से हमें पानी में डालते जाना है। और आगे का और पीछे का हिस्सा हमें फेंक देना है, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं फेंक दी हूँ आगे का और पीछे का। तो देखिए परफेक्ट तरीके का हमारा chips कटा है। और अब मैं काटूंगी लंबाई शेप में, जैसा कि आप देख रहे हैं, उसे भी मैं आगे से काट के फेंक दी हूँ। और फिर हमें सारे आलू सेम प्रोसेस से काट लेना है। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं सारे आलू काट ली हूँ और काट काट के पानी में डालते जा रही थी। और मैं फिर इसे हल्के हाथों से दो तीन पानी से अच्छे से धो लूँगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैं इसे अच्छे से धो के और इसे जाली वाले बर्तन में छान ली हूँ। और चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं दो कढ़ाई में पानी उबलने के लिए रखती हूँ गैस पे। तो थोड़ा सा जब इसमें उबाल आएगा तो मैं इसमें नमक डालूँगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं हल्का गर्म हो चुका था तो मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक स्वाद अनुसार ही डालना है हमें। तो दोनों में मैं नमक डाल दी हूँ और इसमें हल्का उबाल आ चुका है। तो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके chips डाल दूँगी। इस तरीके से दोनों में हमें डाल लेना है। तो दोनों में मैं डाल दी हूँ chips. और फिर हमें फ्लेम को मीडियम करके रखना है और हमें वहीं पे रहना है, क्योंकि इसे हमें देखते रहना है। और फिर मैं इसे ढक दूँगी, जैसा कि आप देख रहे हैं, थोड़े टाइम के लिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कुछ सेकंड के बाद ये हल्का पक चुका है। तो एक बार इसे हल्के हाथों से हमें पलट देना है इस तरीके से।
तो दोनों में मैं एक एक बार चला देती हूँ और हमें इसे हल्के हाथों से एक दो बार चलाते रहना है और इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा टाइम में ही ये पक जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें उबाल आ चुका है। तो अब मैं इसमें रिफाइंड ऑयल डाल दूँगी थोड़ा-थोड़ा। और रिफाइंड ऑयल मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि ये एक दूसरे से चिपके ना। आप चाहो तो नहीं भी डाल सकते हो। और दोनों को इस तरीके से हल्के हाथों से चला लेना है। तो अब मैं देख लेती हूँ ये पका है या नहीं। तो इसे एक बार नाखून से देख लेना है। ये बहुत ज़्यादा गर्म है इसीलिए मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ, लेकिन ये पक चुका है। इसे भी एक बार देख लेते हैं। तो अब मैं इसे उतार देती हूँ और एक छन्नी वाला बर्तन से इसे गर्म पानी हटा लेना है और थोड़ा ठंडा करना है। तो थोड़ा ठंडा करने के बाद इसे मैं धूप में ले आई हूँ और एक एक करके हमें पतले कपड़े पे डालते जाना है, एक दूसरे से चिपका के नहीं डालना है हमें। तो देखिए एक एक करके मैं एक साड़ी पे सुखा रही हूँ धूप में। एक से दो दिन हमें इसे सुखाना है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा अभी सूख चुका है और शाम में ये अच्छे से सूख जाएगा, लेकिन फिर भी मैं एक दिन इसे धूप में फिर डाल दूँगी। जैसा कि आप देख रहे हैं मैं शाम को छत पे आ गई हूँ और ये सूख भी चुका है chips. ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ और मेरी बेटी भी दिखा रही है आपको। तो ये अभी हल्का हल्का और सूखेगा। और देखिए मैं दूसरे दिन इसे छत पे डाल दी थी और अभी ये बहुत ही अच्छे से सूख चुका है। मैं इसे तोड़कर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितना अच्छा से ये सूख चुका है। और अब मैं आपको दिखाऊंगी इसे फ्राई करके। तो जैसा कि आप देख रहे हैं तेल को हमें बहुत ज़्यादा गर्म करना है, फ्लेम को तेज़ करके, तो ही हमारा chips अच्छे से फूलेगा। तो देखिए हमारा chips बनके रेडी है। तो कैसा लगा आप लोग को मेरा chips वाला रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को Like कीजिए, Share कीजिए और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।